और JDU संसदीय दल की बैठक के बाद JDU एमएलसी नीरज कुमार ने न्यूज स्टेट से खास बातचीत में कहा कि हमारे नेता और सीएम Nitish kumar कभी राजनीति में बार्गेनिंग नहीं करते हैं। Nitish kumar को कोई प्यार करे या नफरत करे, लेकिन कोई इंकार कैसे कर सकता है। वहीं JDU को केंद्र में कौन सा मंत्रालय मिलेगा, इस पर नीरज कुमार ने कहा कि ये पीएम का विशेषाधिकार है। देखिए JDU एमएलसी नीरज कुमार से हमारे संवाददाता उत्कर्ष कुमार की ये खास बातचीत।
जून को तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे देश के प्रधानमंत्री narendra modi. और ऐसे में आज JDU की संसदीय दल की बैठक हो रही है। तमाम जो नए सांसद हैं वो Nitish kumar के घर पर दिल्ली में मुलाकात कर रहे हैं। लेकिन एक बात ये भी सामने आई है कि Nitish kumar ने बार्गेनिंग की है और इस बार रेल मंत्रालय जो है वो Nitish kumar ने मांगा है। हमारे साथ बात करने के लिए JDU एमएलसी हैं मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार। लगातार ये बातें आ रही थी कि रेल मंत्रालय पहले भी Nitish kumar रख चुके हैं, कृषि मंत्री भी रहे, तो इस बार मांग जो है वो रेल मंत्रालय की थी।
सबसे पहले तो माननीय Nitish kumar जी पॉलिटिक्स में बार्गेनिंग नहीं करते हैं। Nitish kumar जी राजनीति के केंद्र बिंदु हैं। 45 एमएलए की पार्टी कितने लोगों को 2005 के नवंबर से राजनीति के पेट में असहाय दर्द, भतीजा को राजनीति में जिसको औकात बताना कहते हैं, चार संख्या बल पर सिमट गए, हम तीन चौथाई जीते, तो चार की जरूरत कहाँ पड़ती है, सर्वविदित है, ये बताने की तो आवश्यकता है नहीं। तो हम nda के साथ हैं, बिना शर्त हमारा समर्थन है और विभाग का बंटवारा आदरणीय प्रधानमंत्री जी का विशेषाधिकार है। माननीय मुख्यमंत्री Nitish kumar जी की राजनीतिक कार्यकुशलता है कि गठबंधन की आवश्यकता और गठबंधन के जो धर्म होते हैं उसका एहसास हमको है।
लेकिन जो तस्वीरें नजर आई हैं, लगातार पटना में भी Nitish kumar ने सभी सांसदों से मुलाकात की थी, आज भी एक मुलाकात जो है वो लगातार हो रही है और आज देर शाम कह सकते हैं कि तमाम सांसदों से प्रधानमंत्री भी मुलाकात करेंगे और प्रधानमंत्री को, narendra modi को फिर से प्रधानमंत्री चुन लिया जाएगा। लेकिन इससे पहले ये बातें सामने आ रही थी कि Nitish kumar के पास दो मंत्रालय को लेकर ऑफर भी है, कृषि मंत्रालय और रेल मंत्रालय, तो क्या लगता है इसको लेकर Nitish kumar मानेंगे?
अरे कहीं कोई परेशानी नहीं है, मंत्रालय केवल एक ही चाहिए, nda की सरकार, और वो मंत्रालय फिट फॉर ऑल है देश के 140 करोड़ जनता के लिए। मंत्रालय कोई विवाद का विषय नहीं, कोई विमर्श का विषय नहीं, केवल एक ही है कि आदरणीय narendra modi जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है और पिछड़े राज्यों का विकास हो, यह हमारी चिंता है।
25 को लेकर भी लगातार सवाल खड़ा हो रहा था, लेकिन अब बीते दिन बिहार के दोनों उप मुख्यमंत्री ने कहा कि इस 25 में Nitish kumar के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे और चेहरा जो होंगे वो Nitish kumar.
अरे भाई स्वाभाविक है ना, माननीय Nitish kumar जी को कोई प्यार करे या घृणा करे, इनकार कैसे कर देगा?
इसलिए Nitish kumar जी की भूमिका राष्ट्रीय स्तर पर भी बढ़ी है और भारतीय जनता पार्टी के बिहार के माननीय उद्वय उप मुख्यमंत्री ने यह सार्वजनिक तौर पर कहा है, तो उन्होंने पार्टी के नेतृत्व से बात करके अपनी भावना को व्यक्त किया है और वह बिहार की जनता की भी जनभावना है।
एक आखिरी सवाल है, लगातार आप लोग कह रहे हैं कि तीसरी बार जो हैट्रिक है वो nda गठबंधन ने मारा, लेकिन तेजस्वी यादव ने यह कहा था कि modi फैक्टर फेल हो गया, नीतीश फैक्टर फेल हो गया, इस वजह से ये तस्वीरें नजर आई हैं पूरे देश में।
तो उनको लगता है अपना पिताजी से बातचीत कम होता है, अपने पिताजी से ज्ञान ले लें कि 2004 में क्या स्थिति थी, कितने सांसद जीते थे कांग्रेस के, 2009 में कितने सांसद जीते थे। जो दूसरे के बारे में बोलते हैं कि दूसरे के भरोसे सरकार चल रही है, अरे सच यह है कि तेजस्वी यादव जी आपका मैजिक खत्म हुआ और जनता ने परमानेंट आपको बेड रेस्ट पर भेज दिया।
चलिए, बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ JDU एमएलसी नीरज कुमार। साफ कहा कि Nitish kumar का फैक्टर आज भी बिहार में कायम है और तेजस्वी यादव का फैक्टर फेल हो गया और जनता ने उन्हें बेड रेस्ट पर भेज दिया। वहीं साफ कहा कि Nitish kumar को इनकार कर देश और बिहार की राजनीति नहीं हो सकती। वीडियो जर्नलिस्ट सतीन कुमार के साथ उत्कर्ष, न्यूज़ नेशन, पटना।